जो जैसा उन्मान का तैसा तासो बोल, पोता को गाहक गही हीरा गठी ना खोल। जो जिस परिमाण नाप तौल हिसाब का मनुष्य हो उससे उसी प्रकार बात करो। जो कांच का भी ग्राहक नहीं है उसके सामने हीरे की गठरी खोलना व्यर्थ है। जब गुण को गाहक मिले तब गुण लाख बिकाए, जब गुण को गाहक नहीं कौड़ी बदले जाए। जब गुण का ग्राहक मिलता है तब वह लाख रुपए का बिकता है और जब ग्राहक नहीं मिलता तब कौड़ी के बदले में जाता है। भाव, पारखी ही स्वरूप ज्ञान का आदर करेगा, वे पारखी बेपारखी क्या करेगा। एक बार में परखिए ना बह बारंबार, बालू तोहु किरकिरा जो छाने सो बार। किसी मनुष्य को ठीक से एक बार परख लो, फिर बारंबार उसे परखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। महीन से महीन वस्त्र में बालू को यदि सौ बार छाना जाए तो भी उसकी किरकिराहट नहीं जा सकती। भाव, शठ मनुष्य जो चाहे अनेकों बार परखो, वह शठता से ही पूर्ण मिलेगा। ज्ञानी जन है जौहरी, कर्मी सकल मजूर, देह भाल का टोकरा लिए शीश भर भरपूर। ज्ञानी जन तो जौहरी है और कर्मकांडी लोग मजदूर हैं। वे देह रूपी टोकरी को कर्मों का बोझ अपने बोझा अपने सिर पर लादे घूमते हैं। KABIR जग के जौहरी घटकी आंखी खोल, तुला संहारी विवेक की तौले शब्द अमोल। ए जिज्ञासु, जगत में पारखी संत अंतःकरण के विवेक वैराग्य की आंखें खोल देते हैं। वे विवेक का तराजू उठाकर अनमोल सार शब्दों को तौलते हैं। गाहक मिले तो कुछ कहूँ ना तरु झगड़ा होए, अंधो आगे रोइए अपना दीदा खोए। यदि मेरे खरे स्व स्वरूप ज्ञान का कोई ग्राहक मिले तो मैं कुछ कहूँ, अन्यथा अविवेकी के सामने कुछ कहने पर झगड़ा होगा। अंधों के आगे रोना क्या है, अपनी आंखें फोड़ना है। जो हंसा मोती चुगे काकर क्यों पतियाए, काकर माथा ना नवे मोती मिले तो खाए। जो विवेकी असार जड़ विषय त्याग कर सत्य स्वरूप चैतन्य ज्ञान की स्थिति में रत है, वह कंकड़ रूप असार कल्पित कथा कहानी में कब विश्वास करेगा। वह कंकड़ के लिए मस्तक नहीं झुकाएगा, मोती मिलने पर ही उसे चुगेगा। विवेकी पुरुष असार मतों के सामने नहीं झुकेगा, यथार्थ ज्ञान मिलने पर ही उसका आदर करेगा।